दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ग्रैंड लीग टीम्स के बारे में, जो कि आज का फाइनल मुकाबला Chennai Super King versus Kolkata Knight Riders के बीच खेला जाएगा उसके बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग पूरी ग्रैंड लीग की टीम्स के ऊपर बात करेंगे, वो भी दोस्तों पूरी स्पेशल टीम और केवल मेगा कॉन्टेस्ट के लिए। तो दोस्तों, वीडियो होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और मैं आपको यहाँ पर पहले ही बता दे रहा हूँ कि हमारे चैनल पर दोस्तों एनालिसिस वाले वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वो वाली वीडियो भी आप जाकर जल्द से जल्द देखिए। इस वीडियो में हम लोग पूरी ग्रैंड लीग की टीम्स के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं पहले टीम के ऊपर। तो दोस्तों ये है हमारी पहली टीम कॉम्बिनेशन, केवल मेगा ग्रैंड लीग की मैं यहाँ पर आपको टीम दूंगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर कैप्टन बनाया दीपक चहर को और वाइस कैप्टन मैंने बनाया फैफ डुप्लेसिस को। दीपक चहर को मैं कैप्टन इसलिए बनाया हूँ क्योंकि दो मैच खेले हैं दीपक चहर और चार विकेट लिए हैं, और यहाँ पर जाहिर सी बात है दीपक चहर को मैं कैप्टन बना रहा हूँ तो मैं ये सोचकर बना रहा हूँ कि ये दोस्तों पावर प्ले में दो या तीन विकेट जरूर लेंगे। तो जाहिर सी बात है अगर ये दो या तीन विकेट लेंगे तो ना ही दोस्तों यहाँ पर मैंने वेंकटेश अय्यर को लिया है और ना ही दोस्तों यहाँ पर मैंने शुभमन गिल को लिया है। और मैं आपको पहले ही दोस्तों टेलीग्राम पर बता दिया था कि ये जो वीडियो रहने वाली है पूरी स्पेशल वीडियो रहेगी केवल ग्रैंड लीग के लिए, और पूरी रिस्की टीम यहाँ पर मैंने आपको दिया है क्योंकि आपको भी पता है कि ग्रैंड लीग विन करने के लिए सेफ टीम की कोई जरूरत नहीं रहती। अगर आप जितना ज़्यादा रिस्की टीम बनाइएगा उतना ज़्यादा आपको ग्रैंड लीग विन करने के ज़्यादातर चांसेस रहेंगे। तो दीपक चहर हमारे कैप्टन रहेंगे, फैफ डुप्लेसिस वाइस कैप्टन रहेंगे। चेन्नई की तरफ से मैंने दोनों ओपनर्स को यहाँ पर लिया है और वहीं कोलकाता की तरफ से बात करें तो कोई भी ओपनर को नहीं लिया है। मिडल ऑर्डर और लो ऑर्डर का बैट्समैन को मैंने लिया है यहाँ से नीतीश राणा और राहुल त्रिपाठी और यहाँ से दिनेश कार्तिक को। और बात करें ऑलराउंडर सेक्शन से जो सबसे बड़ा नाम निकल कर आया रसल को लेकर, तो ज़्यादा चांसेस है कि दोस्तों इस मुकाबले में एंड्रे रसल खेलेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैं एंड्रे रसल को लिया हूँ और यहाँ से सुनील नारायण को और यहाँ से मैंने मोहन अली को लिया है। और बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो मैंने जॉर्ज हेजलवुड और दीपक चहर और वरुण चक्रवर्ती को इस टीम में मैंने लिया है। तो ये जो मेरी टीम कॉम्बिनेशन है अभी मैं आपको बताता हूँ कि मैंने कहाँ से ये टीम कॉम्बिनेशन बनाई है। तो दोस्तों ये जो स्टैट्स मैंने जैसे आपके आपको एनालिसिस वाली वीडियो में बताया था कि इस सीजन दो मुकाबले खेले गए हैं दोनों टीमों के बीच इसी सीजन, और जिसमें से चेन्नई का टॉप ऑर्डर बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस किया है और वहीं वेंकटेश अय्यर और शुभमन गिल का कुछ खास परफॉर्मेंस था नहीं दोस्तों चेन्नई के खिलाफ। और दीपक चार देख सकते हैं कि दोस्तों एक विकेट में एक मैच में चार विकेट लिए हैं। तो इसी के बेसिस पर मैं दोस्तों ये मेरी पहली टीम कॉम्बिनेशन है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों दूसरी ग्रैंड लीग की टीम के ऊपर। तो दोस्तों ये जो मेरी दूसरी ग्रैंड लीग की टीम है, यहाँ पर सबसे पहले मैंने क्या क्या चेंजेस किया है। यहाँ पर सबसे पहले मैंने लॉकी फर्गूसन को कैप्टन बना रहा हूँ और वाइस कैप्टन मैंने यहाँ से वेंकटेश अय्यर को लिया है। तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हो कि दोस्तों यहाँ पर मैंने कोलकाता की तरफ से दोनों ओपनर्स को लिया है, वेंकटेश अय्यर और शुभमन गिल दोनों को। और जाहिर सी बात है दोस्तों यहाँ पर मैं लॉकी फर्गूसन को कैप्टन बना रहा हूँ जो कि दोस्तों पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैं ये सोचकर बना रहा हूँ कि चेन्नई का एक जो ओपनर है वो आउट होगा। तो यहाँ पर मैंने फैफ डुप्लेसिस को नहीं लिया है और ऋतुराज गायकवाड़ को मैंने यहाँ से लिया है और अंबाती रायडू और रॉबिन उथप्पा जो कि आएंगे बैटिंग करना लाइन से। और बैटिंग सेक्शन से मैंने यहाँ पर तीन बैट्समैन लिया है, कह सकते हैं कि चेन्नई की तरफ से और एक बैट्समैन कोलकाता की तरफ से, क्योंकि मैं ये सोचकर बना रहा हूँ कि कोलकाता का जो टॉप ऑर्डर है फिर से शानदार परफॉर्मेंस करेगा पिछले मैच जैसा।
और दोस्तों मैच यहाँ पर कह सकते हैं कि शानदार मतलब बॉलिंग भी करेगा। तो यहाँ पर मैंने ऑलराउंडर मिलाकर चार बॉलर लिया है, सुनील नारायण, वेंकटेश अय्यर जो कि बॉलिंग तो कर नहीं रहे लेकिन करने का मौका मिलेगा तो जरूर करेंगे, और फिर वरुण चक्रवर्ती और लॉकी फर्गूसन मेरे कैप्टन। और फिर बात करें चेन्नई की तरफ से तो ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने रविंद्र जडेजा और यहाँ से शार्दुल ठाकुर को लिया है। और यहाँ पर मैं इस टीम में धोनी को ले रहा हूँ। और यहाँ से मैं ये दोस्तों पूरी टीम कह सकते हैं कि चेन्नई सुपर किंग की टॉप ऑर्डर के बैट्समैन, मिडिल ऑर्डर, लो ऑर्डर सारे बैट्समैन को फेवर करते हुए। और यहाँ पर मैं चार बॉलर्स लिया हूँ दोस्तों ऑलराउंडर मिलाकर कोलकाता की तरफ से, जो मेरी दूसरी टीम कॉम्बिनेशन रहने वाली है ग्रैंड लीग की। तो ये जो जितनी भी टीम रहेगी दोस्तों सारे के सारी ग्रैंड लीग की रहने वाली है। आप इसे स्मॉल लीग में बिल्कुल भी यूज़ ना करें। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, टेलीग्राम चैनल पर दोस्तों ऐड होना आप सभी का बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि वहां पर आपको टॉस के बाद बिल्कुल फाइनल अपडेट्स मिलेगी और स्मॉल लीग की भी टीम मिलेगी दो, और और दोस्तों ग्रैंड लीग की बात करें तो चार से पाँच आपको वहाँ पर ग्रैंड लीग की टीम मिलेगी बिल्कुल फ्री में। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है दोस्तों, लेट बिल्कुल ना करें, जल्द से जल्द जाकर ज्वाइन कर लें। और आगे वर्ल्ड कप भी आने वाला है तो उसकी भी वहाँ पर सारे अपडेट्स मिलेगी और जितना भी दोस्तों डोमेस्टिक मैच खेले जा रहे हैं सारे अपडेट्स वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। अब बात करते हैं तीसरी टीम के ऊपर। तो दोस्तों ये जो मेरी तीसरी टीम है ये पूरी तरह से कह सकते हैं कि कोलकाता को फेवर करते हुए। कैसे कोलकाता को फेवर करते हुए, यहाँ पर मैं कैप्टन बना रहा हूँ शुभमन गिल को, वाइस कैप्टन वेंकटेश अय्यर को, दोनों ओपनर्स को मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया है। और ये मैं ये टीम ये जो ये टीम बना रहा हूँ ये सोचकर बना रहा हूँ कि कोलकाता का टॉप ऑर्डर और बॉलिंग शानदार परफॉर्मेंस करेगा। तो जाहिर सी बात है दोस्तों दोनों ओपनर्स को मैंने यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया, तो मुझे ऐसे बॉलर चाहिए चेन्नई की तरफ से जो पावर प्ले में बॉलिंग ना करते हो। तो सबसे पहले मैंने एक बॉलर यहाँ शार्दुल ठाकुर को लिया जो कि डेथ में बॉलिंग करेंगे और मिडल ओवर में। और यहाँ पर मैं कोलकाता की तरफ से तीन बॉलर लिया हूं ऑलराउंडर मिलाकर सुमन सुनील नारायण और लॉकी फर्गूसन और वरुण चक्रवर्ती। और यहाँ पर वेंकटेश अय्यर की भी बात कर लेते हैं, कभी बॉलिंग कर भी देते हैं तो इनको भी आप लोग ऐड कीजिए। और वहीं चेन्नई की तरफ से बात करें तो मैंने टॉप ऑर्डर और मिडल ऑर्डर पूरा कवर कर लिया है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने फैफ डु प्लेसिस, ऋतुराज गायकवाड़ और अंबाती रायडू और रॉबिन उथप्पा और यहाँ से एम एस धोनी को लिया है। तो मैं ये टीम ये सोच कर बना रहा हूँ कि चेन्नई सुपर किंग के जो टॉप ऑर्डर मिडल ऑर्डर सारे बैट्समैन तीस पैंतीस तीस पैंतीस पच्चीस रन बनाएंगे। तो इधर से दोस्तों ये सारे रन बनाएंगे और फिर यहाँ से शुभमन गिल और वेंकटेश अय्यर दोस्तों पचास पचास साठ साठ रन बनाकर दोस्तों यहाँ पर उस हिसाब से ये मेरी टीम कॉम्बिनेशन रहने वाली है। अब अगली टीम की बात कर लेते हैं तो ये भी कह सकते हैं कि कोलकाता का फेवर करते हुए है, लेकिन यहाँ पर मैंने क्या चेंजेस किया है आप लोग गौर कीजिएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने मोइन अली को कैप्टन बना रहा हूँ, वाइस कैप्टन शिवम मावी को। तो दोस्तों जो मेरी पिछली टीम थी यहाँ पर कोलकाता का फेवर करते हुए, तो यहाँ पर मैंने चेन्नई की तरफ से दोनों ओपनर्स को लिया था। लेकिन दोस्तों ये जो मेरी टीम है यहाँ पर मैं चेन्नई की तरफ से कोई भी ओपनर को नहीं लिया हूँ, मिडिल ऑर्डर है लो ऑर्डर का सारे बैट्समैन को मैंने कवर कर लिया है। तो यहाँ से मैंने एम एस धोनी को लिया, रायडू को लिया और यहाँ से रॉबिन उथप्पा, और दोनों ओपनर्स को तो मुझे लेना ही था यहाँ पर क्योंकि कोलकाता का फेवर करते हुए टीम है। और वहीं बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो मैंने ऐसे बॉलर को लिया जो कि पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे। तो मैंने लॉकी फर्गूसन को लिया, शिवम अभी मेरे वाइस कैप्टन रहेंगे, और यहाँ से मैंने वरुण चक्रवर्ती को लिया है इस टीम में। तो आप चाहें तो दोस्तों यहाँ पर एक मतलब यहाँ पर ब्रावो या जडेजा की जगह पर आप लोग यहाँ पर सुनील नारायण को भी ले सकते हैं क्योंकि वो भी पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे।
तो ये दोस्तों होगी मेरी चौथी grand league team combination, middle order को फेवर करते हुए चेन्नई की तरफ से और कोलकाता की तरफ से बैट्समैन और बॉलिंग को फेवर करते हुए कैप्टन यहाँ से मोइन अली रहेंगे, क्योंकि ग्रैंड लीग की पूरी टीम कॉम्बिनेशन है मेगा लीग के लिए आप इसे दोस्तों स्मॉल लीग में बिल्कुल भी यूज ना करें। और आपको पता है कि दोस्तों मैं अभी दो वीडियो बना चुका हूँ, एक एनालिसिस वाली और एक दोस्तों ग्रैंड लीग की टीम्स वाली पहले से मैं बनाकर रखा हूँ, तो उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उसमें मैंने आपको तीन से लेकर ग्यारह मेंबर्स वाली या स्मॉल लीग की वाली और दस से मतलब सौ दो सौ ग्रैंड लीग वाले लीग में मतलब सारे वहाँ पर आपको टीम कॉम्बिनेशन दी है। और ये जो मेरी वीडियो रहेगी पूरी ग्रैंड लीग के लिए रहने वाली है। अब पांचवी टीम के ऊपर बात कर लेते हैं। तो दोस्तों जो मेरी पांचवी टीम रहेगी यहाँ पर मैं फैफ डुप्लेसिस को कैप्टन बनाया हूँ और वाइस कैप्टन ऋतुराज गायकवाड़ को। जैसे दोस्तों ये दोनों जो मेरी टीम थी उसी हिसाब से दोस्तों ये भी जो मेरी टीम है यहाँ पूरी चेन्नई को फेवर करते हुए है। तो जाहिर सी बात है दोस्तों यहाँ पर मैं दोनों ओपनर्स को कैप्टन बना रहा हूँ चेन्नई की तरफ से। तो ये मैं ये टीम सोचकर ये बना रहा हूँ कि दोनों टीम मतलब दोनों प्लेयर्स जो ओपनिंग करेंगे चेन्नई की तरफ से अच्छा खासा बैटिंग करेंगे और दोस्तों बहुत ही शानदार फॉर्म में भी हैं और इनका रिकॉर्ड्स भी दोस्तों कोलकाता के खिलाफ बहुत ही शानदार है, जैसा कि मैंने आपको पीछे बताया। तो यहाँ पर दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से बात करते हुए मैंने यहाँ ऐसे बॉलर को लिया है जो कि पावर प्ले और डेथ में बॉलिंग करेंगे चेन्नई की तरफ से। तो यहाँ से रविंद्र जडेजा को मैंने लिया, जॉर्ज सैल्यूट को और दीपक चहर और यहाँ से शार्दुल ठाकुर। और वहीं बात करें तो दोस्तों यहाँ पर कोलकाता की तरफ से मैंने एक भी बॉलर को नहीं लिया है, क्योंकि ये मैं ये टीम सोच कर बना रहा हूँ कि ऋतुराज गायकवाड़ और फैफ डुप्लेसिस दोस्तों लास्ट तक टिके रहेंगे और मैच को जिता देंगे, और ऐसा कई बार हुआ भी है। और वहीं बात करें दोस्तों कोलकाता की तरफ से तो यहाँ पर मैंने टॉप ऑर्डर और मिडल ऑर्डर सारे बैट्समैन यहाँ पर ले लिया है। शुभमन गिल को मैंने लिया है, वेंकटेश अय्यर को लिया है और नीतीश राणा और यहाँ से राहुल त्रिपाठी और यहाँ से दिनेश कार्तिक। तो टॉप ऑर्डर और मिडल ऑर्डर को पूरा मैंने कवर कर लिया है। तो जाहिर सी बात है दोस्तों ये मेरी पूरी ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन रहेगी। अगर चेन्नई की टीम टॉस जीत जाती है तो ये टीम आप लोग के लिए बेस्ट साबित हो सकती है। अब उसके बाद बात करते हैं दोस्तों छठी टीम के ऊपर। तो जो मेरी ये टीम है पूरी तरह से कह सकते हैं कि चेन्नई का फेवर करते हुए, लेकिन यहाँ पर मैंने कोलकाता की तरफ से कोई भी ओपनर को नहीं लिया, ना ही वेंकटेश अय्यर ना ही शुभमन गिल। नीतीश राणा मेरे कैप्टन रहेंगे, वाइस कैप्टन यहाँ से जॉर्ज हेजलवुड। और वहीं बात करें तो दोस्तों यहाँ पर मैंने बॉलिंग सेक्शन से लिया है Deepak Chahar, Shardul Thakur, Lockie Ferguson. Allrounder section से मैंने ब्रावो को लिया है और रसल को लिया है। तो जाहिर सी बात है मिडल ऑर्डर को फेवर करते हुए तो यहाँ से मुझे रसल को ऐड करना पड़ा, लो ऑर्डर को भी। तो यहाँ पर मैंने दिनेश कार्तिक को लिया ही लिया, राहुल त्रिपाठी, नीतीश राणा कैप्टन, यहाँ से मैंने दोनों ओपनर्स को लिया है। और बॉलिंग सेक्शन से दोस्तों यहाँ पर मैंने चार बॉलर को लिया है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप लोग अभी तक टेलीग्राम चैनल पर ऐड नहीं हुए हैं तो जल्द से जल्द जाकर टेलीग्राम चैनल पर ऐड हो जाएं दोस्तों। धन्यवाद। और डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, वो वो वाले वीडियो भी आप जाकर जल्द से जल्द देख लीजिए। धन्यवाद दोस्तों।